वड़ोद्रा मुंबाई एक्स्प्रेस वे पर कामगिरी करी रहेल पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर कम्पनीए 24 कल लाग मा सौथी वदू कामगिरी करवान वर्ल रेकोर्ट सरजिया चे वडोद्रा मुंबई एक्सप्रेस वे नी कामगिरी दर्मियान पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर कम्पनी चार वल रेकोड सरजिया जे जे मां 2 किलोमीटर नो मार्ग 24 कललाक मां बनावीने कम्पनी जिद्धी हसिल करी छे वड़ोधरा मुंबई एक्स्प्रेस वेना बांध काम मा पटिल इंफ्रास्ट्रक्चर कम्पनी ये बे किलो मिटर नो मार्क बनावी ने वीश्व विक्रम सरज्यों छे कंश्रक्षन डेवलोप्मेंट अने मेंटनेंस सर्विस कम्पनी पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड चार विक्रमों सरजीन नवी सित्ती हसिल करी छे मनुबर सनपा पादरा शेक्षन नू कारिया विक्रमी समय मर्यादा मा पूरू करीने गोल्डन बूक ओफ फॉल्ड रेकोर्ड अने इंडिया बूक ओफ फॉल्ड रेकोर्ड मा स्तान प्राप्त करियू छे आजना आधुनिक युग मा लोकों ने जड़प वधू पसंचे पछी ते इंटरनेट होई सोसल मीडिया होई क्या पछी मसीनरी होई तमाम विभाग मा लोकों ने जड़प वधू पसंचे आजना युग मा लोकों पासे समय नो अभाव छे ते कहवू खोटू न थी आजना युगमा जेरे जड़पी दुनिया लोकों ने पसंचे त्यारे वहन वहवार नी पन जड़प वधे ते अत्यन जरूरी छे वडोधरा मुंबई एक्सप्रेस वे नी कामगिरी सरू थे गई छे जेमा वडोद्रा मुंबाई एक्सप्रेस वे नी कामगिरी पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर कम्पनी साथे अन्या विविद कम्पनियोंने सोपवामा आवी छे आठ लेन ना दिल्ली वडोद्रा मुंबाई एक्सप्रेस वे ना गुजरात माती पसार्त ता हिस्सा पेकी ना मनुबर सनपा पादरा शेक्षन ना बससो बानोती 355 किलोमीटर सुधी ना बांध काम विक्रमी समय मरियादा मा पूर्ण करीने पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर कम कंपनी कंस्रक्षन डेवलोप्मेंट अने मेंटेनेंस सर्वीस करती कंपनी छे पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड द्वारा चार विक्रमों सर्जी ने नवी सिद्धी हसिल करी छे जे मा 24 कल्लाकमा सौथी वदू 4641.43 क्यूबिक मीटर उचक्षाना पेवमेंट कॉंक्रिट पाथरवानु कार्य कर्वा मावियो छे साथेज 24 कल्लाक मा पेविमेंट कॉलिटी कॉंक्रीट ना सौथी मोटा 4527.50 क्यूबिक मीटर नू उत्पादन करवानू कार्य कर्यू छे साथेज 25.53 मीटर नी पोहड़ाईना 288 मीटर ना विस्तार मा 24 कल्लाक मा गुणवत्ता वाडा कॉंक्रीट ने पथरवानों अने एक्स्प्रेस वे माटे 24 कल्लाक मा 48,804.55 स्क्वेर मीटर कडक पेविमेंट गुणवत्ता वाडा कॉंक्रीट नाकवाना विक्रम नो समावेस थाई छे पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेट ना मैनेजिंग डाइरेक्टर अर्विंद पटेले तेमनी कम्पनी ने आ सिद्धी हसल तया बाद जनावी हतु के आ प्रचंड कारिय सिद्ध करी अने भारतिय मार्ग निर्मान उद्योग मा इती हसना पुस्तकों नो एक भाग बनवा माटे तेवो उच्सा ही हता तेवो ए मात्र मार्ग अने घुरी मार्ग ना निर्मान ना शेक्मेंट मां बेंच मार्ग सेट करवानों ज नहीं परन्तु जवाबदार रिते तेने करवानों पन प्रयास करियो चे पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी टूक समय मा आ सिद्धी हासल करी चे साथे जब पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी पसे हेवी मसीनरी पन उपलब्द चे दिल्ली से वडोद्रा और वडोद्रा से बंबे जैसे वडोद्रा से बंबे ये पूरा 8-line expressway concrete road है जिसमें हमारी कंपनी वडोद्रा से लेक्के भरूस तकका ये 8-line expressway हम काम कर रहे हैं इस एक्स्प्रेस वेवे में एहमियत है कि यह पुरा रोड कॉंक्रीट रोड है, इस कॉंक्रीट रोड में इसकी फोर लेन की चोड़ाई है इस हाईवे की 18.75 मीटर, 18.75 मीटर का पेवर इंडिया में उपलब्द नहीं था, तो हमने मेकिन इंडिया में स्पेसियल विट्जन इंडिया के पास से ये 18.75 विटर स्लिप फॉर्म पेवर हमने वर्ल्ड का सबसे फर्स्ट पेवर लिये जो मंत्राले ये कह रही है कि रोज के हमको मैक्सिमम किलोमेटर रोड करने है उसका रोड का निर्मान करना है उस निर्मान के आधारत पर हमने भी ये सोचा कि हमको कैसे एक रेकोर्ड क्रियेट किया जाए तो हमने ये सोचा कि हम 24 गंटे में दो किलोमेटर का कॉंक्रीट रोड कंप्लीट करेंगे तो हमने ये एक कैटेगेरी ऐसी स्थापित की है जिसमें हम लोग 12-14,000 क्यूबिक मेटर कॉंक्रीट लेंग करेंगे इसमें 18.75 मेटर विट करे इसको रेजिस्टर किया है ये एक एसा मकाम करने जा रहा है जिसके हमारी इंदस्ट्री को एक ये बेंचमार्क सेट हो जाए कि हमारी इंदस्ट्री में भी ये काम हो सकता है 12-14,000 क्यूबिक मेटर और 2 किलोमेटर पर डे रोड बनाना इसके चलते ये रेकोर्ड अगर अग ये सोचेंगे कि इतना स्पीड से काम क्यों नहीं होगा मिनिस्ट्री का ये स्लोगन है हम सडक नहीं देश का निरमान कर रहे हैं उस देश के निरमान में हम ये हमारी स्पीड मेच करने जा रहे हैं। प्राप्ती टीम अने बांधकम टीम द्वारा प्रोडक्सन साइट ठी बिचावेला स्तड़े 115 टीपर्स ना काफलाने कार्यक्षम सहाई प्रदान करीने संपून रिते अधर्भूत अने चलावामा आवी छे प्राप्ती विबागे मुटी मात्रा मां 5000 मेट्रिक टन सीमेंट फ्लाई एश नी 500 मेट्रिक टन एशी मेट्रिक टन एड मिक्चर्स अने 150 के एल एच एसडी अने अन्ते 1 लाक मेट्रिक टन साथे मड़ीने विशार प्रमाण मां सामगरी पूरी पाड़वानी कार्जिली प्रशंगे यादbereich टिमने सम्मा निट कर्वामा आविया हता औरे सिट्कुर मनीश विश्णवी हादि गोलन लóbगा रिकॉट्स देश और दुनिया भर ने कोई ऐसे घॉते हारck आज सेकेंड फरवी 2021 को मैं बडोधा एक्स्प्रेस वे पर खड़ा हुआ हूँ और मेरे पीछे यह जो मशीन है यह जो मशीन है यह रिडजन पीक्यूसी मशीन यह पेवर्मेंट क्वालिटी कॉंक्रेटिंग मशीन और यह दुनिया की सबसे वाइड मशीन है इसकी विट्थ जो है that is of 18.75 मीटर्स और यह दुनिया की सबसे वाइड मशीन है जो फोर लेन रोड एक साथ बना सकती है पडेल इंफ्रस्ट्रक्टर्स के जो एमडी सर एंड चेयर परसंस है उनका एक विजन था उनका ऐसा शाय सोचना था कि वो दुनिया का सबसे चौड़ा रोड मतलब जो रोड बनाए जाता है उसको एक लेंथ में एक सिंगल मशीन से बनाएं देट कॉंटेक्टेक्ट जर्मन मेट कंपनी और उसके साथ उन्हें टाइब करने के बाद इस विशेश मशीन का ओर दिया और इसका जो कारनामा है आज आप सभी के सामने है और जिसको जच करने के गोल्डन बुक आवर्ड रिकॉर्ड के टीम यहां पर उपस्तित रही है और वेरी प्राउडली आइकन से बेड आर एबल टो रीज दैट गोल्डन बुक आउवर्ड रिकॉर्ड के लिए भी यह एक बहुत बड़ा कारनामा था मैं जुरूर यह बात जोडना चाहूंगा क कि हमारे देश के माननी प्रधानमंति स्री नरेंद मोदी जी का जो सपना है देश की नेशनल कैपिटल और देश की आर्थि कैपिटल मतला मुंबई और डैली को चोडने का उसको कनेट करने के लिए यह रोड बन रहा है इस इस काल्ड किम बढोदरा एक्स्प्रेस वे और जिसको पटेल इंफरस्ट्रक्शर लिमिटेट कंपनी इस पार्ट को यहां बन रहा रही है और यहां पर मैं इसी को विटनेस करने के लिए था देवर फोर क्लेम्स क्लेम्ड वाइप अप्लिकेशन थी जिसका हमने भी वेरिफिकेशन किया है सबसे महत्पूर जो यहां पर मीटर्स और यह शायद दुनिया में पहली बार ऐसा हुआ है कि पूरा फुल लेंथ जो होती है फोर लेंग के देटीन पॉइंट सेन फाइफ मीटर्स उसको सिंगल मशीन से बनाए गया है और सबसे बड़ी विशेश्ता यही है यहां कि जो एक विश्वी रिकार्ट को में इस मशीन के द्वारा 1280 मीटर्स की लेंथ को कंटिनुशली स्ट्रेच करके कंस्ट्रक्शन किया गया है रोड बनाए गया है इसमें सबसे महत्पूर बात ही होती है क्योंकि जो इंटरनेशनल नॉम्स हैं जो भारत में गवर्मेंट के नॉम्स हैं उनको फुल फिल करते हु इसमें पर रचिए को बैनाए उतनी ही क्वाणिटी में उस्क्वालिटी के साथ प्रोड़क्शन करना यहां पर पहुचाना एन अगान इट वास डे एंड़ नाइट मैं यहां पर कल था बेसिकले आंड बाइली आ वह वस फिलिंग इतनी ही थी यहां पर इड पर इट और पीपल, साड़े तीन सो लोग है, जो एक्चुली इस मशीन के साथ काम कर रहे थे, वो लगातार पूरा काम करते रहे, पूरा मैनेजमेंट के टीम यहां पर लगी हुई थी, and it was really, I will say, it's a matter of proud for India. Myself, MK Chaudhary, representing India Book of Records, और इस इवेंट को मैं विटनेस करने के लिए, India Book of Records के एज एज एड़ुकेटर आया हूँ, ठीक है, अभी मैं बरोदाव Mumbai Express Highway के रेकॉर्ड पॉइंट पे खड़ा हूँ, हाँ, अभी थोड़ी देर पहले नावने, इस रेकॉर्ड को एचीज़़एंट के किया है, जिसके लिए मुझे आज कहने का कुछ मोका मिला है, ठीक है, यह सेक्शन जो है, 63 किलोमेटर का इनको पटेल इंफ्राइस्ट्रेक्शर को जॉब दिया गया था, इन्होंने एक चैलेंज के रूप में, वर्ल्ड रेकॉर्ड बनाने के लिए, पूरे अपने टीम के साथ, अपने पूरे प्लांटे मेशनरी के साथ, यहां पर एकत्रित हो करके एक राइट इस्पडीट में इस चैलेंज को लिया है, जो कि अभी-भी ठीक आठ वजे, पूरे 24 घंटा में, यह अपने टार्गेट से 80 मीटर जादा एचीव किया है, यह इनका टार्गेट 1200 24 घंटे में एचीव कर लिया है, और 7000 कुबिक मीटर कंक्रीट की जगा, इन्हें 7200, exactly 24 कुबिक मीटर कंक्रीट का इन्हों ने 24 घंटे में यूज किया है, और इसका स्रेपुरा इस मसीन को जाता है, जो वर्ल्ड का पहला मसीन है, जो आज के दिन में पतेल इंफ्रास्ट् विट्ट 18.754 लेन कंक्रीट एक वे में, एक गो में इन्होंने कंप्लीट किया, ऐसा अभी तक वर्ल्ड हिस्ट्री में ऐसे मसीन की कारनमा कहीं देखने को नहीं मिला है, हाँ, इतना कह करकर के मैं इन पतेल इंफ्रास्ट्रक्स के पूरे टीम को, पूरे मेनेजमेंट को, जिन्होंने इस वेल उर्गनाइज़, इसमूथली, चोविश घंटा, पूरे चैलेंजेट के साथ कभर अप किया है, ओके, थैंक यू टो आल एंटू आल इंफ्राइट के अटू नहीं थे,